हेलो दोस्तों नमस्कार वेलकम तो इस अमेजिंग प्लेटफार्म टॉप 10 क्लासेस तो प्यारे बच्चो आज के वीडियो में हम लोग कच्छा दस की साइंस स्टार्ट करने वाले हैं तो आज हम लोग जानेंगे की साइंस क्या है और साइंस कच्छा दस में आपको कितने भा साइंस क्या होती है प्यारे बच्चो एक छोटी सी कहानी स्टार्ट करते हैने एक सीमा नाम की लड़की थी वह अपने माह से पोस्ती है की माह जो भोजन पकता है है तो पकने कि Bhojan कैसे पकता है या वो कूप कीूश्टि और पूश्टी में इस किंट केके क्वाजटा पूश्टी है तो उसकी मा ने जवाब उसको देती है कि सब फालतू क्व क्यूश्ट्ट कोई पूचन हाले यूग्य नहीं है तो वही फ़र प्रें ग्लास में पूछ लेति है कि सर जी सर जी ये बताइए कि कुकर में सीटी कैसे बशती है कुकर में भौजन कैसे पकते हैं तो उसके teacher को जवाब देते हैं तो जवाब को पाकर वो संतुष्त हो जाती हो लड़की तो वह जो लड़की के मन में जानने की जो इच्छा उठी, जानने की जो जिग्यासा होई कि कोकर मीं सीटी कैसे बशते हैं, भोजन कैसे पकता होगा, और कई प्रकारी को स्टा पर माँ से पूचे क्यूस्टेंट की जानने के जिध्यासा ह Lucky वह जरूर उमिद करते हो का gamma कर्म बध्ध से ज्ञान कि क्या करते हैं यानि कोई वस्त हो गया उसके बारे में क्या करते हैं बिग्यान रहते हैं, तो आईए हम लोग बिग्यान के बारे में और जान लेते हैं, प्यारे बच्छों, जो यह साइंस है, उस सब्ध की उत्पति सिंटिया नामक सब्द से हुई, किस से हुई है, सिंटिया नामक सब्द से, और सिंटिया का मतलब होता है जानना, यानि किसी क वारे में किसी वस्त के वारे में जानना ही, जानने की इच्छा ही आपकी साइchuss कालाती है, आपकी बिज्राद कालाती है, तो प्योर बच्चों, प्यारे बच्यों, जरूरा लेकर लेते हैं साइर्ट की बिग्यान बिग्यान की इंगलिस होती है सी आई इन सी ए तो प्यारे बच्चों साइंस की डीपनी सन्म ने क्या बताया बताया किसी वस्तु के बारे में किसी वस्तु के बारे में जानने की जिग्यासा जानने की जिग्यासा ही जिग्यासा ही विज्ञान कहती है क्या कहती है बिज्यान कहती है जैसे आप कई?] 29 का ऐरोपलेन कैसे उड़ता ही बड़े हुए तो जान गए आप एरोप्लेन कैसे उड़ता है जब TV तो यह जरूर में पिचर कैसे आते हैं तीच्छ गहाँ गया था तो वह सब जानने की जो इच्छा उड़ती थी वह जानने की जिङ्यासा थी वही क्या कहलाती है साइंस कहलाती है और यह जानने की इच्छा जो है आपके इस मानो परडाली में बहुत जादा है यह मानो जात में शुरू से ही यह जानने की जिग्यासा थी तो यही जिग्यासा ही आपकी क्या कहलाई बिज्ञान कहलाई पहरे बच्छों अब जो यह साइ साइन्स सब्द की जो उत्पत्ती हुई है वो सिंटिया नामक सब्द से हुई है किस से हुई है सिंटिया नामक सब्द से हुई है किस से सिंटिया सब्द से हुई है तो आप चाहे होतें इसको हिर्लायन में लिखेगा यूपकि आपको ज़रूरी है यह बाते, किसे उत्पत्ति किससे हुई तो सिंतियां नामक सब्धसे हई है। इंगोह अअर्याक्श्टुियें अब शोमजेगैंगा, इस Cynthia का मतलब होता है जानना इस Cynthia का मतलब क्या होता है डिये स्टुलेंट जानना यानि यहां से हम लोग एक definition और बता सकते हैं कि किसी वस्तु के बारे में जानना ही क्या कहलाता है बिज्ञान कहलाता है प्यारे बच्चो आपकी जो यह science है वो तीन भागों में बढ़ गई य सबसे पहला भाग आपको बताया गया भौतिक विज्ञान या तो अगर आपके कच्छा दसकिस लेवस्त से चले तो सबसे पहला भाग आपको पढ़ना है रसायन विज्ञान क्या पढ़ना है रसायन विज्ञान जिसकी English होती है C-H-E-M-I-H-T-R-Y Chemistry फिर उसके बाद इसी ग्रिणा का दूसरा भाग बताया गया गया जिव विज्ञान क्या बताया गया जिव विज्ञान जिसको आप लोग करते हो B-I-O-L-O-G-Y बाईलो जी तीसरा भाग आता है आपका थीसरा भाग आपका क्या आता है तीसरा भाग आता है भौतिक बिज्ञार जिसे आप लोग करते हैं पी एच वाई एस आई सी एस फिजिक्स तो प्यारे बच्चो आपको बता दिये जैसे कि आप लोगों को पता चल गया कि साइंस के तीन भाग होते हैं वो तीन भाग आपको कच्छा दस्में पढ़ना है सब तुसरा भाग होता है जिव विज्ञान तीसरा होता है भौतिक बिज्ञान प्यारे बच्चो जो कि आपको बता देते हैं प्यारे बच्चो कि सबसे पहले हम जानेंगे कि रसायन विज्ञान क्या है रसायन विज्ञान के जनक क्या है जैसे आप किसी वहस्तु के बारे में पर जानना स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले उसके बारे में बे अच्छे तरीके से जान लेते हैं ये स्टुडेंट, तो प्यारे बच्चो, रसायन विग्यान क्या होता है, विग्यान की वहसाखा, जिसके अंतरगौत, हम लोग रसायनिक अभक्रियाओं के बारे में अध अध्यन करते हैं वो हमारे क्या कहलाते हैं रसायन विज्ञान कहलाते हैं फिर से एक बार रेपीट करते हैं हमने क्या कहा विज्ञान की वहसा खा साइंस की वह ब्रांचेस विज्ञान की वहसा खा जिसके अंतरगत रसायनिक कभक्रियाओं के बारे में रसायनिक समीकर्णों क के बारे में रसायनिक परिवर्तनों के बारे में अध्यन करते हैं वो हमारी क्या कहलाती है रसायन बिग्यान कहलाते हैं क्या कहलाता है रसायन बिग्यान कहलाता है ठीक उसके बाद दूसरा आता है जिव बिग्यान दूसरा क्या आता है जिव बिग्यान तो जिव बिग्यान क्या होता है कि बिग्यान की वहसा खा बिग्यान की वहसा खा जिसके बारे जिसके तहत या जिसके अंतरगाच हम लोग जिवों का अध्यन करते हैं जिव जंत्वों के बारे में जानते हैं वो क्या कालाता है जिव विग्यान कालाता है जिव और जंत्वों का अध्यन कराने वाला जिव विग्यान रासाइनिक परिवर्तनों का अध्यन कर करने वाला जो परिवर्तन होता है बहुत की गुड़ों का अध्यन कराने वाला क्या का लाता है बहुतिक विज्ञान का लाता है यानि अगर हम दूसरे सब्दों में कहें तो आपके प्रकित का जो आपका प्रकित है प्रकित में जो फैले हुए आउरण है उनके बारे में सामक सब्र से हुई है जो की एक क्या है जिसका मतलब होता है जिसका मतलब होता नेचर यानी प्रकित क्या होती है प्रकित यानी हम कह सकते हैं कि प्रकित के बारे में अध्यन कराने वाला क्या कहलाता है भौतिक विज्ञान कहलाता है इनके जनक कौन-कौन माने गए हैं इनके जनक मुख्यता तीन लोगों को माना गया है, सबसे पहले आते हैं या सर आईजिक न्यूटन, कौन आते हैं, सर आईजिक न्यूटन, और दूसरे कौन माने गया है, दूसरे माने गया है, आइंस्टीन, कौन माने गया है, आइंस्टीन माने गया है, और तीसरे कोन माने गए हैं? फैराडे माने गए हैं। तो dear student, इन तीनों लोगों को फिजिक्स का जनक माना जाता है। करते ह peculiar आप को साइंस के बारे में जरूर समझ में आ गया होगा प्यारे बच्चों इक बात और आपको पता दे ना चाहते हैं इन में जो है और दूसरा जो है जो विज्ञान और बाइलोजी उसको सचीन सर पड़ाएंगे और जो तीसरा सब्जेक्ट आता है जो कि physics लिखा गया है उसको मैं आपको पढ़ाऊंगा प्यारे बच्चो तो इस subject की जानगारी हम देंगे आपको और प्यारे बच्चो आई होप वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजेगा और चैनल पर पहरीबार होंगे तो चैनल को subscribe कर लिज कि अहत दूल अएपकर के आपको लिखाइबा के यारे बच्चो लिए प्या दोड़ाएब और वापको यारे लिखाएबार हो तो टो कि आपको फिर बच्चो ड़ोगा प्यादा दोडने हां दो टुटू